नमस्कार दोस्तों मैं हूँ कलपना शाह और आप लोग देख रहे हैं प्लानेट पोजपुरी तश्रकों आप सब के सामने आज मैं अपनी फिल्म विहारी चागे को प्रबोच करने के लिए आई हूँ जो की 17 फैबुरी को रिलीज हो रही है उस फिल्म के बारे में खासतोर पर आपसे बताना चाहूँगी कि ये फिल्म एमोशन और एक्शन से भरपूर फिल्म है इसमें भाई बहन का प्यार एमोशन बहुत स्ट्रॉंगली दिखाया गया है कि एक लड़की अपने छोटे भाई को किस तरह से दसना आती है उसके बाद उसके लाइक में क्या-क्या चेंजिस आते हैं किन वज़े से उसके भाई की दौत हो जाती है तो बहुत एमोशन से भरपूर फिल्म है लिक्वेस्ट करूं कि 17 फैबररी को प्लीज आप लोग थेटर में जाईए और इस फिल्म को जरूर देखिए मेरे फिल्म की डिरेक्टर है समीर खान जी मेरे को एक्टर है जिनों ने बहुत अच्छा एक्शन किया है विन्या आण जी और अधर सपोर्डिंग आक्टर है शाबास खान जी बहुत वहानिक, स्कीरण मुझे काहला है अंजरते शक्रम किसोंग मेरे विल्म को मुझे॥ जा सब्सक्रार happier Dadamad, Side Other शक्राइण छाओछा दी किरते किते शक्राइण केशन mori शक्राइण कार्ण पासे वालते आपबन रोट elo एक अज़न्हें मुझे महले हैं मैं भी बराबर के डांस करती हूँ और जब हम लोग सिंक्रोनाइज करके करते हैं स्टप तो बहुत अच्छा लगता है अंस्क्रीन बहुत अच्छी पर्पॉर्मेंस आती है तो देखिए इस तल को आपको कुछ नयापन देखने को मिलेगा बाकी फिल्मों से हटकर एक मेरा इसमें दो तीन तरह के अलग अलग खिरदार आपको देखने को मिलेगी एक एक अक्छन किरदार है एक पूरी भारी लड़की का किरदार है हम लग अक्षणी पंवेर में शूटिंग कर रहे थे और हमारे सेट के जस्ट वगर में सल्मान खानजी का सेट भी लगा हुआ था तो हमारी शूटिंग के दौरान सल्मान जी आया और उन्होंने हमारा एक्षण वगरा देखा सब कुछ देखा और उनने बहुत अप्रिशियेट किया कि भोजपुरी में भी इतनी अच्छी फिल्में क्या बनती हैं टेक्निकली अच्छी फिल्में हमारी पिक्चर के उनने बहुत तारीफ की तो खेर हमारे लिए अप्रिसियेशन की बात है कि इतना बड़ा सूपरस्टार अगर हमें अप्रिशियेट कर रहा है तो कि मैं आउडियन्स से बार बार यह कहना चाहूँ कि 17 February को प्लीज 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 अपने नजदी की सिनेमा घरो में चाकर इस फिल्म को जरूर देखें विहार और जारकड में एक साथ रिलीज हो रही है मैं प्लानेट भोजपुरी के सभी दर्शकों से कहरा चाहती हूँ कि अपने कंतना शाह को धीर सारा प्यार देते रहिए और मेरी फिल्म विहारी चाइगर ज़रूर देखें